IndefiniteIntegrals, अगर आपके पास इस टाइप की फॉर्म है integration a x plus b upon c x plus d d x equal to, तो आप इसको डायरेक्ट इस तरह से इंटीग्रेट कर सकते हैं a upon c x minus a d minus b c upon c square log mod denominator यानी c x plus d plus c। अब इसमें क्या है देखो, आपको अगर हम प्रॉपर वे से जाइए, इम्प्रॉपर Integral है, पहले आपको डिवाइड करना पड़ेगा तब इसको सिंप्लीफाई करेंगे, लेकिन हम यहाँ पे डायरेक्ट कर सकते हैं। देखो ये ए सी यानी ये जो कोफिशिएंट है एक्स के दोनों में न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में डायरेक्ट यही लिखना है, two upon five x minus a d, इन दोनों की multiply diagonally nine into two eighteen minus b c five into three fifteen upon c square, यानी जो ये एक्स का कोफिशिएंट है नीचे फाइव का square twenty five log mod denominator, इसमें simple five x plus nine plus c, ये आपका आंसर आ जाएगा। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे सिंप्लीफाई कर सकते हो, एट्टीन माइनस फाइव फिफ्टीन तो three upon three upon twenty five आ जाएगा ये, two upon five x minus three upon twenty five log mod denominator यानी five x plus nine plus c। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, integration four minus five x, अब की बार एक्स बाद वाले टर्म में लिखा हुआ है, आप इसको रीअरेंज कर सकते हैं, आप इस तरह से ले सकते हैं minus five x plus four upon three x plus four d x, और आप चाहो तो इसमें से माइनस बाहर भी ले सकते हो, यहाँ पे माइनस ले लेंगे बाहर इंटीग्रेशन साइन से तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, ऐसे भी कर सकते हो और डायरेक्ट भी कर सकते थे। तो क्या हुआ, माइनस तो बाहर है, फिर वही एक्स का coefficient five upon three x minus a d five into four twenty a d minus b c three into four करेंगे तो कितना आएगा आपका थ्री इंटू फोर, यहाँ पे माइनस का ट्वेल्व आएगा और minus minus plus twelve upon यहाँ पे सी स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका थ्री का square nine log mod denominator यानी three x plus four plus c। आप इसको ब्रैकेट रिमूव कर लेना, minus five upon three x और यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा thirty two upon nine log mod denominator three x plus four plus c। इस तरह से आप सिंप्लीफाई कर सकते हो। Thank you.